हिंदू राष्ट्र की बात करने वाले लोग देश के दुश्मन हैं। भारत पाकिस्तान जिन्ना के नाते नहीं बटा, भारत पाकिस्तान इसलिए बटा था कि उस समय हिंदू महासभा ने देश के दो राष्ट्र की मांग किया था और दो राष्ट्र के आधार पर पाकिस्तान और देश का बंटवारा हुआ था।
बहुत से मेरे भाई कहते हैं अब तो जातियां खत्म हो चुकी है। बहुत से लोग कहते हैं अब आरक्षण की भी जरूरत नहीं है। बहुत से लोग कहते हैं हम जब होटल पर जाते हैं वहाँ चाय पीते हैं, समोसा खाते हैं, वेटर को पैसे देते हैं, लेकिन उससे नहीं पूछते आप किस जाति से हैं। तो जातियाँ एकदम से ख़त्म हो चुकी है। लेकिन क्या जातियाँ ख़त्म हो चुकी है तो ये कौन से लोग हैं जो जाति के नाम पर अगर हम बातचीत कर लें तो हमको मारने पर उतारू हो जाते हैं। अगर हम बता दें हमारी ये जातियाँ है तो हमको लाठी डंडों से मारा जाता है। वही अगर हम जाति के आधार पर आरक्षण मांगने लगे तो हमको घसीट घसीट कर मारा जाता है। आपको ये सारी बातें इस वीडियो में बताएंगे। आज किस तरह से एक छात्र को बेरहमी से डंडे से पीटा गया है वो हम आपको बताएंगे। और SwamiPrasad Maurya ने एक सबसे बड़ी बात कह डाली है कि हिंदू राष्ट्र से क्या हो सकता है। और साथ में चंद्रशेखर आज़ाद रावण ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि किस तरह से वो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों का हिस्सा मार रही है। नमस्कार साथियों, मैं हूं पराग और आप देख रहे हैं Deshi Psb vlog. साथियों, जो लोग कहते हैं कि जाति का मामला भारत से खत्म हो चुका है, अब तो सब समता हो गया है, सब सामान हो चुका है। हम आपको बताएंगे आखिर जब सब सामान हो चुका है तो ये कौन लोग हैं जो डंडे लाठियों से प्रहार करके एक स्टूडेंट के शरीर पे लाठियों की बौछार कर देते हैं। हम आपको बताते हैं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में दलित छात्र विवेक कुमार ने जातिवादी चीफ प्रॉक्टर मुर्दाबाद का नारा लगाया तो चीफ प्रॉक्टर राकेश सिंह बिफर पड़े। पुलिस और सुरक्षा कर्मियों के सामने दलित छात्र पर लाठियां भांजना शुरू कर दी। उनकी वीडियो वायरल हो रही है। अब बताइए ये कौन से लोग हैं जो जातिवाद कर रहे हैं? आखिर आपको क्या पता कि जातिवाद क्या चीज़ है? जो गांव में रहते हैं उनसे पूछिए, अगर आप उनके बर्तन छू लेते हैं तो आपके ऊपर डंडे लाठी से प्रहार हो जाता है। अगर कुत्ता बर्तन छू ले तो कोई बात नहीं, लेकिन दलित, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अगर बर्तन छू लेते हैं तो उनके साथ क्या होता है? भेदभाव की सीमा गांव से ही शुरू होती है। दोस्तों, आगे बहुत कुछ वीडियो में हम आपको बताएंगे। साथियों, ग्लोबल हंगर की एक रिपोर्ट आई है जो हम आपको समझाएंगे बेहतरीन तरीका से। वो ग्लोबल हंगर की रिपोर्ट है। आज ग्लोबल हंगर इंडेक्स जारी हुआ है जिसमें भारत का स्कोर 28.7% है, जो इसे ऐसी कैटेगरी में लाता है कि जहां भूखमरी और भूख की स्थिति बहुत बेहद गंभीर है। साथियों, ग्लोबल हंगर में 28.7% का दर्शाता है। इसका मतलब ये होता है कि भारत देश के अंदर भूखमरी गरीबी बहुत ज़्यादा है। लेकिन इस टॉपिक पर हमारे देश की मीडिया वीडियो नहीं बनाएगी। वो तो मणिपुर वाले कांड पर भी वीडियो नहीं बनाती है, वो इजराइल जाती है, फिलिस्तीन जाती है, और वहां पर जाकर दिखाती है कि कैसे हमने आपको यह वीडियो दिखाया है, यहाँ पर क्या हो रहा है। एससी, एसटी और ओबीसी की हिस्सेदारी पर तो कांग्रेस ज्ञान ही ना दे तो ज़्यादा बेहतर है। आपको पता है साथियों, कांग्रेस कितनी हिस्सेदारी देती है यह मध्य प्रदेश में टिकट बंटवारे के रूप में देख लिया। कांग्रेस पार्टी दलित, शोषित, वंचित, पिछड़े के नाम पर सिर्फ झूठ की दुकान चलाती है। जिस दिन यह लोग जाग गए उस दिन कांग्रेस पार्टी का पतन हो जाएगा। सोचिए कि कांग्रेस पार्टी सीना ठोक कर कहती है कि पिछड़ों के हम साथ हैं, अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के साथ हैं, लेकिन क्या वो पार्टी अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति को या पिछड़े समाज को टिकट देती है? आप सोचिए, आप कल्पना कीजिए कि जो पार्टियां आपको हमेशा अपने पैरों तले दबाना चाहती थी वो आज आपकी बात करती है। सोचिए, आप कल्पना कीजिए, जातिवाद इसी को कहते हैं शायद। और एक बहुत बड़ी खबर ये है कि नागपुर की दीक्षा भूमि पर 24 अक्टूबर को जम्बूद्वीप के महान सम्राट अशोक की 10 फीट की ऊंची प्रतिमा स्थापित होगी। SwamiPrasad Maurya अपने भड़काऊ भाषण में हमेशा जाने जाते हैं। आज जिस तरह से SwamiPrasad Maurya एकदम से उछाल पर आए हैं वो अपने भड़काऊ भाषण की वजह से आए हैं, लेकिन SwamiPrasad Maurya जो भी तर्क देते हैं वो एविडेंस के साथ में देते हैं। उनकी बातों में हमेशा सच्चाई हुआ करती है। वो जो कहते हैं वो सबूत के तौर पर कहते हैं, अन्यथा उनको जेल में उठाकर कब का डाल दिया जाता। जो भी तर्क लेते हैं उनके तर्क के सामने अच्छे अच्छे विद्वान नहीं टिक पाते हैं। इसीलिए कोई उनको नेवला कहता है, कोई उन्हें मारने की 25 करोड़ की चुनौती देता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। अगर आप बहुजन समाज से हैं और सच्चाई पर बोलने लगेंगे तो आपके साथ ऐसा ही होगा, आपके साथ मारपीट हो जाएगा, आपको जेल में डाल दिया जाएगा। लेकिन अगर आप पढ़े लिखे व्यक्ति हैं और आप तर्कवादी व्यक्ति हैं तो आपके साथ कोई कुछ कर नहीं सकता। SwamiPrasad Maurya ने कहा, देश का बंटवारा जिन्ना नहीं हिंदू महासभा ने करवाया है। दो सोचिए दोस्तों, आज हिंदू राष्ट्र के लोग मांग कर रहे हैं और SwamiPrasad Maurya एक अकेले नेता हैं भारत के जो कह रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र मांगने वाले व्यक्ति आतंकवादी हो सकते हैं। वो कहते हैं कि जो हिंदू राष्ट्र की मांग करता है वो देश के बंटवारे की भी मांग करता है। समझ लो देश में बंटवारा हो जाएगा अगर हिंदू राष्ट्र की मांग होगी तो। और साथियों, हम आपको और बताते हैं जो इस समय की सबसे बड़ी खबर है। सोचिए, एक अकेले नेता SwamiPrasad Maurya इन सभी मुद्दों को अपने सर पर उठा रहे हैं। आपको हम बता दें कि SwamiPrasad Maurya ने कहा, हिंदू राष्ट्र की बात करने वाले देश के सबसे बड़े दुश्मन हैं जो हिंदू राष्ट्र की मांग करते हैं। हम आपको बताते हैं भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आजाद रावण ने क्या कहा? दोस्तों, सबसे बड़ी खबर है। भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर रावण ने कहा कि आरक्षण विरोधी नीतियां प्रमोशन में आरक्षण की खिलाफत करती है, संविधान बदलने का षड्यंत्र करती है, जातिगत जनगणना का विरोध करती है, जनसंख्या के अनुपात से हिस्सेदारी देने का विरोध करती है। भाई रोहित वेमुला, पायल डेल्टा मेघवाल के संस्थागत हत्या कर दी जाती है। 2 अप्रैल 2018 भारत बंद आंदोलन में दलितों का दुश्मन, दलित आदिवासियों के चेहरे पर पेशाब कराने वाले, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाला कराने वाले, बहन मनीषा वाल्मीकि का आरोपियों का समर्थन करने वाले भाजपाइयों का ये दलित सम्मेलन नहीं बल्कि शिकारी द्वारा लगाया मंचन है। पर अब बहुत हुआ, शिकारी का दाना डाल के शिकार करने का खेल खत्म हुआ। और लिखते हैं, ये केवल दलितों के ओट झटकाने के लिए चुनावी प्रेम दिखा रहे हैं। अब इनके झांसे में बहुजन समाज नहीं आने वाला है। S C S T O B C वर्ग के लोगों को चुनावी मौसम में इन ढोंगियों से बचकर रहना होगा। हमारी वोट लेकर हमें ही चोट देने वाले से बहुजन को अब सावधान रहना होगा। यह दलित सम्मेलन नहीं, दलितों का दमन करने वाला सम्मेलन है। दरअसल मामला ये है दोस्तों कि भाजपा ने एक दलित सम्मेलन लागू किया है। भाजपा के दलित सम्मेलन आज से यानी कि मंगलवार से भाजपा एक दलित सम्मेलन कर रही है। उसी पर चंद्रशेखर आजाद रावण ने ये भाषण दिया था। दलित सम्मेलन में क्या होगा हम आपको बताते हैं। प्रदेश में भाजपा के क्षेत्रवार दलित सम्मेलन को सिलसिला मंगलवार से शुरू होगा हो जाएगा। पहला सम्मेलन मंगलवार को पश्चिम क्षेत्र का होगा, जिसमें हापुड़ में आयोजित किया गया है। आज इस सम्मेलन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी के अलावा प्रदेश सरकार के कई बड़ी मंत्री पद रहेंगे। इसमें विधानसभा स्तर पर आयोजित किया जाएगा यह सम्मेलन। साथियों, ये भाजपा की क्या रीति है ये आप लोग भली भांति जानते हैं। भाजपा पिछड़ों और दलितों की राजनीति करने लगी है, उसको हराना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है, मैं ये डंके की चोट पर कह रहा हूँ दोस्तों। और एडवोकेट अरविंद प्रताप लिखते हैं कि बसपा सुप्रीमो आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी ने जिस प्रकार तेलंगाना राज्य में मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार डॉक्टर आर एस प्रवीण जी को घोषित किया है, ठीक उसी प्रकार बहन मायावती जी को राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और हरियाणा इन सभी चुनावी राज्यों में मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार की घोषणा कर देनी चाहिए। ऐसा करने से इन सभी राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनाव में बसपा की अधिक सीटों पर वोट प्रतिशत बढ़ने के साथ साथ बसपा इन सभी राज्यों में किंग मेकर बनकर उभरेगी। और यदि ऐसा हुआ तो यकीन मानिए बसपा की विपक्षी एवं विरोधी पार्टियां बसपा के सामने हाँफती हुई नजर आएगी, ये कहा एडवोकेट अरविंद प्रताप ने। साथियों, बहुत सारी ऐसी खबर है जो मैं हमेशा पढ़ा करता हूं और मेरा दिल दहलता रहता है। साथियों, पता है क्यों? क्योंकि बहुजन समाज पर जिस तरह से अत्याचार हो रहे हैं वो शायद बड़ी मीडिया नहीं दिखाती है, टीवी अखबार आपका नहीं दिखाता है, हम जैसे यूट्यूबर ही उसे दिखाने का काम करते हैं। लेकिन आपको बता दें, हमको भी दबाने का काम किया जाता है, न बोलने का हमको कहा जाता है कि मत बोलिए, ऐसे खबर मत दिखाइए। लेकिन मैं यकीन मानिए दोस्तों कि मैं यूट्यूब पर आया हूं तो मैं पैसे के लिए नहीं आया हूं। मैं जब तक जिंदा रहूंगा तब तक बहुजन समाज की सभी जानकारियों पर नज़र डालूंगा और बहुजन समाज के लोगों तक बहुजन समाज की सभी जानकारियों को पहुंचाता रहूंगा। साथियों, इस वीडियो में जो भी मुझसे गलती हुई उसे माफ़ कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय भीम जरूर लिखिएगा, क्योंकि मैं जय भीम का बहुत आदी हूँ। साथियों, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।